Hello children, welcome to CBSE online audio video lessons. Myself Suman Gupta, your Hindi teacher from Seth Vidya Mandir English High School, CBSE Vasai. Children, today we will start new lesson, lesson number 11, lesson name Kaal from Hindi grammar. यहाँ पर बच्चों देखिए तीन वाक्य दिए गए हैं। तनु मुंबई गई थी, तनु मुंबई जा रही है, तनु मुंबई जाएगी। तो गई थी, जा रही है, जाएगी क्या है बच्चों? पिछले पार्ट में हमने पढ़ा, ये क्रिया शब्द हैं और उनसे समय का पता चल रहा है कि क्रिया कब हुई है या कब हो रही है। तो यहाँ पर बच्चों पहले वाक्य में क्रिया गई थी, इससे पता चल रहा है बीता हुआ समय। दूसरे वाक्य में जा रही है, इससे पता चल रहा है वर्तमान समय, जो चल रहा है समय, तथा जाएगी, इससे पता चल रहा है आने वाला समय। इस प्रकार क्रिया की परिभाषा होगी, क्रिया के जिस रूप से उसके होने के समय का पता चले या बोध हो उसे काल कहते हैं। काल के बदलने पर क्रिया का रूप भी बदल जाता है। जैसे मनोज गिलास में पानी भर रहा था, तो यहाँ पर भर रहा था, इससे पता चल रहा है बीता हुआ समय, तो क्या लग जाएगा यहाँ? था। मनोज गिलास से पानी भर रहा है, यहाँ पर पता चल रहा है कि कार्य वर्तमान समय में हो रहा है। मनोज गिलास में पानी भर डालेगा, यहाँ आने वाले समय में कार्य होगा। डालेगा क्या है? क्रिया शब्द। इस प्रकार काल के तीन भेद होते हैं, वर्तमान काल, भूतकाल और भविष्यत काल। भूतकाल, भूत मतलब बीता हुआ, काल मतलब समय, अर्थात बीता हुआ समय। यहाँ उदाहरण देखेंगे, मैं नाना जी के घर गया था, दिव्या ने कल भी अच्छा नृत्य किया था। यहाँ गया था और क्रिया था क्या है बच्चों? क्रिया शब्द है और इनसे पता चल रहा है क्रिया के बीते हुए समय में होने का। इस प्रकार क्रिया के जिस रूप से उसके बीते हुए समय में होने का बोध हो या ज्ञान हो उसे भूतकाल कहते हैं। वर्तमान काल, वर्तमान मतलब चल रहा समय। हम पढ़ रहे हैं, गरिमा सो रही है। यहाँ पर क्रिया शब्द कौन से हैं बच्चों? पढ़ रहे हैं, सो रही है। इन शब्दों से पता चलता है कि क्रिया चल रहे समय में हो रही है। इस प्रकार क्रिया के जिस रूप से उसके वर्तमान समय में होने का बोध हो या ज्ञान हो उसे वर्तमान काल कहते हैं, प्रेजेंट टेंस कहते हैं। भविष्य काल, भविष्य अर्थात आने वाला समय। थोड़ी देर में पत्र लिखूंगी, रिया अपना जन्मदिन मनाएगी। यहाँ पर क्रिया शब्द कौन से हैं बच्चों? लिखूंगी और मनाएगी। इन शब्दों से पता चलता है कि क्रिया आने वाले समय में होगी।
इस प्रकार क्रिया के जिस रूप से उसके आने वाले समय में होने का बोध हो या ज्ञान हो, उसे भविष्यत काल कहते हैं। काल के संबंध में बच्चों कुछ विशेष बातें जो ध्यान रखनी है। जो क्रियाएं आप सदा करते हैं अथवा होती हैं वे वर्तमान काल के अंतर्गत आती हैं। जैसे सूर्य पूर्व दिशा में उदय होता है या सूर्य पश्चिम दिशा में अस्त होता है। आकाश में तारे टिमटिमाते हैं, विद्यार्थी प्रतिदिन स्कूल जाते हैं, सत्य की जीत होती है। इस तरह के वाक्य हमेशा वर्तमान काल के अंतर्गत आते हैं। काल को उसकी क्रिया के रूप से पहचाना जा सकता है। जैसे थोड़ी देर में पत्र लिखूंगी, यहाँ पर क्या है क्रिया शब्द लिखूंगी, इससे हम काल पहचान पहचान सकते हैं। कौन सा काल होगा लिखूंगी शब्द से पता चल रहा है भविष्यत काल। इन तीनों कालों के भेद भी होते हैं। जो आपने तीन काल पढ़े, भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्यत काल, इसके और भी भेद होते हैं जिन्हें आप अगली कक्षाओं में बच्चों पढ़ेंगे। हमने जो पढ़ा काल के संबंध में उसको पुनः दोहरा लेते हैं। क्रिया के होने का समय काल कहलाता है, यानी कि काल हमें समय बताता है। काल के तीन भेद, भूतकाल, वर्तमान काल, भविष्यत काल, यानी present tense, past tense, present tense and future tense. बीता हुआ समय भूतकाल, चल रहा समय वर्तमान काल, आने वाला समय भविष्यत काल। तो बच्चों पाठ को पुनः पढ़ेंगे, दोहराएंगे, इसके अभ्यास को करेंगे। धन्यवाद।